Next level.
नमस्ते, मैं हूँ देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आज हम बात करने वाले हैं सेंड के बारे में, एफएक्स चैनल के बारे में। यहाँ पर मैंने एक छोटा सा म्यूजिक सेक्शन बनाया है जिसके अंदर पियानो की लूप है, ड्रम है और यहाँ मैंने एक मेलोडी बनाई है। जल्दी से सुनते हैं। चलिए, बहुत बढ़िया। हम यहाँ जाते हैं, नीचे मिक्स पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको दिख जाता है, ठीक है, मेरा पियानो जो मैंने मोइतो यूज़ करके मेलोडी बनाई है और जो मेरे ड्रम है वो सारे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। अब मैंने आपको रीवर्ब या डिले वाले लेक्चर के अंदर बताया था कि डायरेक्ट रीवर्ब या डायरेक्ट डिले उसके ऊपर यूज़ करने की जगह अगर हम सेंड या कोई एफएक्स चैनल बनाएं तो बेहतर होगा। वो क्यों होगा अभी हम देखेंगे। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि एफएक्स चैनल बनाना कैसे है। ये खाली एरिया है, राइट क्लिक किया और यहाँ पर बहुत सारी हमारे पास ऑप्शंस आई जिसमें यहाँ है ऐड एफएक्स चैनल। मैंने क्लिक किया और मेरे पास यहाँ पर एफएक्स चैनल आ गया। आप देख सकते हैं यहाँ पर छोटा सा एफएक्स लिखा भी हुआ है और इधर भी लिखा है। अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो यहाँ से मैं इसे कलर भी चेंज कर सकता हूं और अगर मैं डबल क्लिक करूं, चलिए हम इसके अंदर रीवर्ब ऐड करेंगे, तो मैंने रीनेम कर दिया रीवर्ब। अगर आप राइट क्लिक करें तो आपके पास ऑप्शन ये भी आती है ऐड बस, ऐड ऑक्स, जो हम आने वाले लेक्चर्स में बात करेंगे। हम यहाँ फिलहाल बात कर रहे हैं एफएक्स चैनल की। अब यहाँ पर देखिए जो मेरी ये मेलोडी है ये काफ़ी ड्राई है और पूरे मिक्स के साथ बढ़िया नहीं बैठ रही। तो मैं क्या करने वाला हूं, यहां जो मेरा एफएक्स चैनल है इंसर्ट पे गया, यहां प्लस इस पे क्लिक किया और यहां पर बहुत सारे मेरे पास प्लगइन जो इंटरनल हैं एक्सटर्नल हैं सब दिख रहे हैं। मैं प्रीसोनस के अंदर गया और यहां पर मैंने एक ले लिया रूम रिवर्ब और हमारे सामने रूम रिवर्ब आ गई। मैं फिलहाल इसे डिफ़ॉल्ट सेटिंग पर ही रख रहा हूं। मैंने इसे बंद किया। मैं वापस जाता हूं मेरे मेलोडी सेक्शन पे और यहां सेंड में जाता हूं। जब मैं यहां सेंड पे जाता हूं तो यहां मैं करता हूं प्लस। यहां देख रहे हैं अगर मैं इसके ऊपर पॉइंटर लेके भी आता हूं तो वो बताता है ऐड सेंड। हम जैसे यहां पर क्लिक करते हैं तो हमें यहां पर दिखता है कि अगर आप कोई और ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं या ऑलरेडी जो है वो भी यहां पर दिख जाएगी पिंक कलर में एफएक्स चैनल जिसका नाम है रिवर्ब। मैंने क्लिक कर दिया और वो अटैच हो गई। क्या बना?
रिवर्ब। अब यहाँ पर जो ये हमें दिख रहा है ये मेरा लेवल है, सेंड का लेवल। आप इसे अपने स्क्रॉल व्हील से भी प्लस माइनस कर सकते हैं या पकड़ के भी आगे पीछे करना चाहें तो कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने डायरेक्ट रिवर्ब लेने की जगह मैंने एफएक्स चैनल में लिया और उसको इसके साथ कनेक्ट किया। उसका फायदा क्या है ये देखिए, यहाँ मैं जाऊँ तो प्लस करूंगा और यहाँ पर कोई और इफेक्ट आ सकता है। दूसरा जो बहुत ईजी तरीका है, मैं यहाँ से जाता हूँ ब्राउज, यहाँ पे जाते हैं हम इफेक्ट्स, चलिए यहाँ पर EQ है तो यही ले लेते हैं, पकड़ा, drag and drop FX channel के ऊपर मैंने छोड़ दिया। अब यहाँ मेरा फ़ायदा क्या है कि मेरी जो रिवर्ब है वो थोड़ी मडी थी। अगर मैं डायरेक्ट मेरे यहाँ इंसर्ट पे ले लेता तो जो भी मैं EQ, compressor और भी इस तरह के कोई भी इफेक्ट लेता वो मेरे ओवरऑल चैनल के ऊपर ही काम करते। लेकिन अब जब मैंने FX channel बना लिया है तो FX channel के अंदर सिर्फ मेरी रिवर्ब है और जो भी मैं EQ compressor यहाँ लूँगा वो सिर्फ मेरे वेट यानी कि मेरे सिर्फ रिवर्ब के ऊपर काम करेगी, मेरी जो ड्राई मेलोडी है वो अनटच रहेगी। मैंने यहाँ पर EQ लिया, ठीक है, यहाँ क्लिक किया और थोड़ा सा टाइट किया। आप देख रहे हैं जैसे जैसे मैं इसे यहाँ से लो कट करता जाऊंगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये लो कट हाई कट ये क्या चीज़ है। अभी हमने ये जो EQ है, इक्वलाइजर है, इसकी बात नहीं की, वो आने वाले लेक्चर्स में करूंगा। मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूं कि यहाँ जो लो फ्रीक्वेंसी साइड थोड़ी सी मड है, ये लो फ्रीक्वेंसी मड ये सब क्या चीज़ें हैं ये भी हम आने वाले लेक्चर्स में जल्दी सीखेंगे। मैं बस आपको एक ओवरऑल चीज़ दिखा रहा हूँ कि जो मेरी रिवर्ब की वेट है, सिर्फ वेट, मेरी रिवर्ब साउंड, उसके अंदर जो कचरा था वो साफ कर दिया। कुछ मैं उठाना चाहूँ उसके अंदर, कुछ शेप अप करना चाहूँ तो कर सकता हूँ। मेरा जो ड्राई मेलेडी है वो उसके ऊपर कोई भी असर नहीं होगा, सिर्फ मेरी वेट के ऊपर, मेरी रिवर्ब पर होगा। एक बार सुनते हैं। यह देखिए, अब रिवर्ब वापस, यानी कि मेरा जो ड्राई सिग्नल है वो अनटच्ड है, इंटैक्ट है, और सिर्फ मेरी जो वेट है उसके ऊपर मैं इस तरह से इफेक्ट लगा सकता हूं। दूसरी चीज़, मेरी रिवर्ब को मैं लेफ्ट या राइट कर सकता हूं, उसका कितना लेवल होना चाहिए वो रख सकता हूं, यहां से भी देख सकता हूं। अगर मैंने इसे थोड़ा सा यहां से किया, यहां भी आप देखेंगे तो मैं लेफ्ट या राइट की मेरी जो सेंड है उसे भी मैं लेफ्ट या राइट पैन कर सकता हूं, और मेरी सेंड का कितना लेवल होगा जो यहां से एफएक्स चैनल में जा रहा है ड्राई की तरफ से, उसे भी मैं यहां से कंट्रोल कर सकता हूं। तो बहुत ही आसान, बहुत ही ईजी, और आपको मैंने दोनों तरीके बता दिए हैं किस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। ड्रैग एंड ड्रॉप के साथ भी हम कर सकते हैं, या फिर सिंपल हम राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पर हमारे पास आ जाता है ऐड एफएक्स चैनल। आप वापस इसे रिमूव करना चाहें, इस खाली जगह पर गए, राइट क्लिक किया और यहाँ से हम गए रिमूव।
वो रिमूव हो गया, बहुत ही आसान। अब वापस यहाँ पर देखेंगे सेंड, अब वहाँ पर भी वो नहीं दिख रहा, यानी कि अगेन ये ड्राई है, चाहे आप इसे ऑफ रखें चाहे ऑन रखें, कोई इफेक्ट नहीं। तो आपको पता लग गया होगा एफएक्स चैनल कितना ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप बहुत सारे अलग-अलग चैनल्स को एक सिंगल एफएक्स चैनल के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही इंडिपेंडेंसी हो जाती है। आप कोई भी इफेक्ट लगाते हैं तो उसकी वेट और ड्राई दोनों साउंड अलग रहती है। ड्राई के ऊपर आप अलग से इफेक्ट्स लगा सकते हैं और जो वेट है उसके ऊपर अलग से इफेक्ट्स लग सकते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.